हेलो नमस्ते, वेलकम और welcome back to the educational channel of botanyadda में आप सभी का स्वागत है। गाइस आज मैं आपको B Ed second semester paper second की जो है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताने वाली हूँ। इससे पहले मैंने आपको पेपर फर्स्ट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ऑलरेडी चैनल पर अपलोड कर दिए, सो आप चेक कर सकते हैं, सेपरेट प्लेलिस्ट भी बना दी है। सो जो 2023-24 का न्यू सिलेबस है उसी के अकॉर्डिंग मैं आपको पेपर सेकंड के भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताऊंगी। पेपर फर्स्ट की तरह आपका पेपर सेकंड जो है ये भी सभी सब्जेक्ट के स्टूडेंट का कॉमन पेपर होता है, जो कि ये आपका पाठ्यक्रम में पारभाषा सेकंड यानी language across the curriculum part two, ये आपका सेकंड पेपर है। चाहे आप मैथ के स्टूडेंट हो, बायो के, कॉमर्स के या फिर आर्ट्स के क्यों ना स्टूडेंट हो, सभी का ये आपका कॉमन पेपर होता है। ठीक है, तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। सबसे पहली यूनिट आती है, इसके अंतर्गत आपको सबसे पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करना है, पाठ्यक्रम में पारभाषा। ये आपकी फर्स्ट यूनिट है और इसी से रिलेटेड आपका पहला क्वेश्चन दिया गया है, पाठ्यक्रम में पारभाषा विषय का अर्थ व इसका स्वरूप को समझाइए एवं शिक्षकों के लिए इस विषय का ज्ञान क्यों उपयोगी है स्पष्ट कीजिए। यह आपका क्वेश्चन प्रीवियस ईयर भी पूछा गया था और इससे पहले भी पूछा गया था। ठीक है, तो जितने भी क्वेश्चन मैं आपको बताऊंगी सारे के सारे आपके प्रीवियस ईयर आए हुए हैं और सारे के सारे आपके रिपीटेड क्वेश्चन हैं, तो सारे के सारे आपके वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आपको बताने वाली हूँ। इसके बाद सेकंड क्वेश्चन है, संदर्भ पुस्तकें क्या होती हैं, संदर्भ पुस्तकों का अध्ययन क्यों आवश्यक है, साथ ही साथ पुस्तकालय में संदर्भ पुस्तकों की खोज क्यों की जाती है और इनसे आप क्या समझते हैं ये आपको बताना है। टोटली जो संदर्भ पुस्तकें उनसे रिलेटेड आपका क्वेश्चन नंबर सेकंड है। इसके बाद थर्ड क्वेश्चन है, प्रस्तुतिकरण की योजना कैसे तैयार की जाती है और इसके प्रदर्शन एवं मौखिक घटनाओं का वर्णन कीजिए। Very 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 important question है ये भी आपका। देन फोर्थ क्वेश्चन है, पुस्तकालय के सूची पत्र का अर्थ, प्रकार और महत्व को बताइए। यही आपका सेकंड टाइप से पूछा जाता है, भाषा शिक्षण के सामान्य सिद्धांत का वर्णन कीजिए। सिद्धांतों में मैं आपका एक पुस्तकालय से रिलेटेड भी सिद्धांत दिया गया है, उसको आप कर लीजिएगा। देन इसके बाद फिफ्थ क्वेश्चन है, one of the most important question है ये आपका, भाषाई कौशल क्या होता है, इसका अर्थ, महत्व, प्रकार सभी कुछ अच्छे से कर लीजिएगा। देन नेक्स्ट है, लिखित और मौखिक अभिव्यक्ति के उद्देश्य एवं आपेक्षिक व्यवहारगत परिवर्तनों का विवरण दीजिए। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, वाचन शिक्षण की विधियों को विस्तार से समझाइए। ये भी आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वाचन शिक्षण की विधियां। देन इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदी में संप्रेषण अथवा संदेश वाहन अभ्यास का वर्णन कीजिए। ये आपका प्रीवियस से भी प्रीवियस ईयर पूछा गया था।
देन नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदी गद्य शिक्षण के उद्देश्य एवं महत्व का वर्णन कीजिए, साथ ही साथ गद्य शिक्षण की प्रणालियों का संक्षिप्त वर्णन कीजिए। ये आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके बाद है, छात्र की आपेक्षिक योग्यताएं क्या-क्या होती हैं, उन सभी का आपको वर्णन करना है। पॉइंट के रूप में याद करिएगा इन सारे क्वेश्चन के आंसर को। साथ ही साथ जब आप अपने आंसर लिखेंगे तब भी आप पैराग्राफ के रूप में ना लिखकर पॉइंट के रूप में लिखिएगा, आंसर का काफ़ी अच्छा इफेक्ट पड़ता है। ठीक है, तो ये आठ क्वेश्चन बेसिकली आपको कवर करना है यूनिट फर्स्ट के अंतर्गत, और जो आपका पेपर सेकंड है इसके अंतर्गत आपकी दो ही यूनिट दी गई हैं। तो इतने क्वेश्चन यदि आप कर लेंगे तो आपका पेपर आपसे इजीली सॉल्व हो जाएगा। इसके बाद आती है आपकी यूनिट सेकंड। यूनिट सेकंड के अंतर्गत सबसे पहला क्वेश्चन है, शैक्षिक लेखन किन किन विषयों से संबंधित होना चाहिए एवं उनसे कौन-कौन सी विशेषताएं होनी चाहिए ताकि उनका चयन पाठ्य हेतु किया जा सके। यह आपका शैक्षिक लेखन से संबंधित है पहला क्वेश्चन। इसके बाद सेकंड क्वेश्चन है, छात्र अध्यापकों में शैक्षिक लेखन के अध्ययन के लक्ष्य एवं उद्देश्यों का वर्णन कीजिए। ये जो आपका शैक्षिक लेखन है ये तीन टाइप से पूछा जाता है। देन थर्ड क्वेश्चन है आपका शैक्षिक लेखन के वाचन से प्राप्त उपलब्धियों का वर्णन कीजिए। इन तीन टाइप से क्वेश्चन बनते हैं आपके शैक्षिक लेखन से रिलेटेड। ठीक है, देन इसके बाद सेकंड क्वेश्चन है, छात्र अध्यापकों को छोटे एवं बड़े समूहों में विभाजित कराई जाने वाली गतिविधियों का वर्णन कीजिए। सबसे पहली है आपकी विषय समझने हेतु वाचन, दूसरी है विनिमय वाचन या विचार वाचन, तीसरी है मुख्य विचारों की पहचान करना, चौथी है आपके प्रश्न और उत्तर वाचन। इन चारों के द्वारा जो आपके छात्र अध्यापकों के द्वारा वाचन किया जाता है उनकी गतिविधियों का वर्णन कीजिए। चार ही आपकी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। देन इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकप्रिय शिक्षण लेखन को विस्तार से अर्थ सहित आपको समझाना है। लोकप्रिय शिक्षण ये भी आपका पूछा जाता है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है, टिप्पणी लिखिए, प्रतिक्रिया लेख, सामाजिक विविधता, मौखिक प्रस्तुतिकरण, व्याख्यात्मक लेखन, शैक्षिक लेखन। पांचों के पांचों पॉइंट आपके वेरी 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 इंपॉर्टेंट है। एक दो पॉइंट हर बार आपके जो है वो पूछे जाते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, गद्य साहित्य के प्रमुख विधाओं को बताते हुए किन्हीं चार विधाओं को उदाहरण सहित समझाइए। ये भी आपका अच्छा क्वेश्चन है। देन नेक्स्ट है निबंध लेखन, फाइव मार्क्स का आपका पूछा जाता है, हर बार आता है। सबसे पहला है पर्यावरण समस्या, दूसरा है दैनिक जीवन में विज्ञान, तीसरा है आपका किसी महापुरुष की जीवनी लाइक महात्मा गांधी की आप कर सकते हैं। देन फोर्थ है राष्ट्रीय पर्व जैसे कि स्वतंत्रता दिवस हुआ। ठीक है, तो इन चार से पांच आपको जो है वो निबंध यानी एसे को अच्छी तरह से कवर कर लेना है। फाइव मार्क्स का हर बार पूछा जाता है और इस बार भी आएगा आपका। देन इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, भाव पल्लवन की अवधारणा को स्पष्ट करते हुए इनके महत्व, प्रकार और उदाहरण सहित इनको आपको समझाना है भाव पल्लवन को।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रस्तुतिकरण के उपरांत प्रतिक्रिया लेख पर प्रश्नकाल के दौरान छात्र अध्यापकों के प्रश्नों के उत्तरों को महत्व सहित स्पष्ट कीजिए। तो ये आठ क्वेश्चन बेसिकली आपको कवर करना है यूनिट सेकंड के अंतर्गत। और मैंने आपको यूनिट फ़र्स्ट के अंतर्गत बताए सात से आठ क्वेश्चन या फिर नौ से दस क्वेश्चन मैंने आपको बताए यूनिट फ़र्स्ट के अंतर्गत। तो दो ही यूनिट दी गई हैं आपकी पेपर सेकंड के अंतर्गत। इन सारे क्वेश्चन को आप अच्छी तरह से कवर कर लीजिएगा। यही सारे क्वेश्चन आपके हर बार जो है वो रिपीट होते हैं। सो आशा करती हूँ आपको टॉपिक क्लियर हुआ होगा। कोई भी डाउट हो आप मुझे नीचे कमेंट करके बता सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ। So thank you so much for watching. Keep on learning.